नमस्कार दर्शको सर्वोदे टीवी से आपके साथ मैं हूँ दीपा सिंग जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारा खास कालिगरम खास मुलाकात की एक सीरीज चली हुई है जिसमें हम आपकी मुलाकात उन खास सक्सियस से कराते हैं जिन्होंने कहीं न कहीं पलवल में बहुत अ स्पेशन हुआ है आएए जानते हैं किस तरह से उन्होंने पढ़ाई की उनकी स्ट्र होई जानते हैं क्या कुछ कहना है bir कoh शिवांस जरा आप अपने बारे में कुछ दर्शकों को बताईए मेरा नाम शिवांस है और इस मैंने दो हजार 2021 में बीटेक में एडमिशन लिया है डीट्यू में मेरी जेई में में से 7360 रेंक आई थी और जेई एडवांस में दस हजार रेंक आई थी इसमें मैंने जब लॉकडाउन शुरू हुआ था उस टाइम जब सब बंद हो गया था और सब जगे से भार जाने मना था तो उस टाइम मैंने मेरे दोस्तने मेरे को मित्तल कासिस के बारे में बताया तो मैंने सर से सर ने मुझे उस महां ले लो और वहां पर सर ने पूरे लॉकडाउन में काफी मदद करी टेस्ट सीरीज दी मुझे और मोटिवेशन करता करा सर ने काफी गौरव सर ने वह खुद आए टी से पास आउट हैं तो उनकी उसकी वज़े से और मैंने मेहनत करी तो उससे मैं जेए मेंस में 7000 रेंक लापाया और मुझे डीट्यों कॉलिज मिला श्रीवां साप से बात करें स्टडी माटीरियल की तो किस तरह से आपको क्लासे से स्टडी माटीरियल मिलता था अरेंज करें थे बाकी में नॉर्मल पहले तो एंशेयरिटी वगएरा वह तो करता ही था और बाकी सर रेगुलर्ली डीपीपी शीट्स वगएरा कोशन्स देते रहते थे जो भी चीज में मुझे थोड़ा डाउट और वह लगता था कि यह थोड़ा वीक पॉइंट है मेरा तो वह सर उसको आइडेंटिफाय करके उसमें कोशन्स सौल करवाते थे और हर एक वीक में क्योंकि लॉगडाउन था तो सर ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी चालू करी थी सर ने तो हर वीक एक टेस्ट होता था जही मेंस का और मेंस के बाद जही एडवांस का भी सर ने काफी पेपर और पेपर टू टेस्ट होता था और टेस्ट के अगले दिन रिजल्ट के बाद उसका डिसकेशन भी होता था तो सर ने अच्छा यह बताईए जैसे आप तयारी करते थे उस दौरान कभी आपको ऐसा लगा कि मुझसे नहीं होगा या कभी आपने ऐसे डी जब लोगडाउन के बाद ही परेशानी सी शुरू होती है मतलब क्योंकि घर में थोड़ा तो पर सर ने भी मोटिवेट किया और घर पे भी सब पढ़ने पर कोई एक्स्टा कोई ऐसा काम के लिए फोर्स नहीं करता था सर मोटिव मदद ही करते थे कि तुप पढ़ाई कर ल भी थोड़ा बताया पढ़ने के लावा कि यह पढ़ लो मदद करते थे कि हो जाएगा तो उस टाइम सर ने मदद करी काफी सिवान श्रकसर देखा जाता है कि बच्चों में एक यह रहता है कि जो भी तैयारी करता है या फिर जिसका सेलेक्शन होता है कि कि इतने घंटे हमे इसा कोई फिक्स नहीं है आपको और जो भी पड़ो मतलब एक घंटा भी पड़ो तो उसको भंग से पड़ो सेपड़ो कि लिएरली पड़ो जैसे यहि मेंस का तो ऐसा होता है कि हमें पूरा syllabus complete करना होता है तो उसमें तो maximum maximum सब कुछ करना ही होता है पर जैसे जैएडवांस का है उसमें बेसक हम दो घंटे भी पढ़ रहे हैं तो उसको बजब तक concept के लिए नहीं हो जाता उसी चीज को पढ़ो उसमें काफी प्रैक्टिस करो एक ही टॉपिक में और इसलिए टाइम तो बहुत कि आप मित्रल क्लासिस जॉइन करो और वहां गौरव सर हैं और काफी आई टीन की फैकल्टी हैं और वहां जाके अलग से डाउट के लिए भी बहुत पढ़ने के लिए हो हैं तो मित्रल क्लासिस में आपकी मदद हो जाएगी आप जी रेंग को एक अच्छी रेंग से क्रेक कर सकते हो तो यह हैं इसी गड़ी में हमारे साथ सिवांश के पैरेंट्स भी मौजूद हैं उनकी ममा हमारे साथ हैं हम जाना चाहेंगे उ ने कितनी खुशी महसूस हो रही है क्योंकि उनके बच्चे ने एक बहुत अच्छी रेंग हासिल की है और बहुत अच्छे लेवल पर उसका सेलेक्शन हुआ है आई आपकी बात्चीत कराते हैं शिवांश की मम्मी हमारे साथ हैं हम जाना चाहेंगे क्या कुछ कहना है सिव ठीट्ट की मम्मी की उनके बेटे का सेलेक्शन हुआ है पहले हम बहुत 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 बथा ही रेंग हासिल की है सफल था मधा हैं अटी आपको बहुत बहुत अंटिक दरशक बताइए कि जो श्रीवांश जब तैयारी करता था तो किस तरह से वो पढ़ता था घर में क्या कुछ एक्टिविटी उसकी रहती थी पढ़ाई तो ये बेटा बहुत अच्छी तरीका से करता था शुरू से हश्टा था और नहीं इसमें गुस्सा था मतलब अपने काम पर पूरा ज्ञान देता था इसे गुस्सा नाम था आया है नहीं कभी से नहीं किसी को जवाब देता तो इसके पापा भी बोल देते कि ये मेरा पुत्र है असली पुत्र है बताना कौन से आसिरवाद से पैदा हुआ है तो ये कभी आपसे ऐसे कहता था कि ममी मैं परिशान हूं मैं नहीं पढ़ पा रहा हूं मुझसे नहीं होगा अगर अगर अद करती हूं उनके दासंसकार करके और ये सुदा मित्तल क्ला से चला गया था इसने अपने दोस्तों से भी नहीं कहा जो मेरे रिलेशन वाले थे न वो कह रहे थे इतना बड़ा बच्चार इसे पापा की नहीं है ये पढ़ने चल चला गया मैंने ये भी सुनी लेकिन इसने प कुछ पैरेंट्स ऐसे होते हैं जिनको नहीं पता होता है कि बच्चे का एड्मिशन कहां कराना है किस देशा में तैयारी करानी है तो उन आपके जो से पैरेंट्स जो हैं आप उनको क्या सुझाव देना चाहेंगे नहीं इसके पापा को सुरू से पता थी जी एजूकेशन के बारे में बहुत मोटिवेट करते थे लेकिन उनके बाद मुझे यह नहीं समले इन बच्चों नहीं मैं समाली मैं आज आपको बता रही हूं मेरे बच्चे नहीं कभी भी मुझे मैं खड़ी इनके साहा रहते नहीं तो मैं तो खतम ही हो चकी बेटा बहुत अच्छी बात देखो शिवांस की मम्मी ने हमें बताया कि पापा जी जब एक्सपायर हुए थे तो हाला कि ऐसी जब बात होती है घर में कोई भी तो अक्सर बच्चे डिप्रेस में चले जाते हैं बहुत जादा टेंशन लेने लगते हैं लेकिन शिवांस ने खुद को संभाला और उन्होंने इतनी अच्छी रैंक हांसिल की अंटी जी मेरा बिसिकली क्वेशन आपसे ये था क जो और भी पेरिंट्स हैं जिनको नहीं पता है कि बच्चे को कहां पढ़ाना चाहिए आप उनको क्या कहना चाहिए और फिर आगे पढ़ाई करें तो उस तरह से आप क्या कुछ कहना चाहिए तो यही कहना चाहती हूं कि अपने बच्चों को ज्धान दें मोटिवेशन दें और मितल क्लासे भेजें जेए एडवांस के लिए जो यह बहुत अच्छी तरीका से पढ़ाते हैं मोटिवेट करते हैं मुझे ते ऐसा पता ही नहीं था कैसे भी हो मैं तो बिल्कुल खतम ही हो तो मतलब मितल क्लासे में जब यह बच्चा पढ़ने के लिए गया तो टीचर्स ने बहुत अच्छा सपोर्ट किया और उसे मोटिवेट किया उसको सही गाइडलाइन दी तब जाके उसने अपने अच्छी से तयारी की तो यह थे हमारे साथ सिवांस की ममी और सिवांस ऐसे जिले में नाम रोशन करते हैं अपने पैरेंट्स का और अपने इंस्ट्यूशन का भी साथ ही अपने पढ़ाने वाले फैकल्टीज का भी आप बने रहे हैं मेरे साथ मैं सर्वोदे टीवी से दीपा से दश्को हमने शिवांस से आपकी बात कराई सिवांस की ममा से आपकी बात कराई अभी इसी कड़ी में हमारे साथ शिवांस की दीदी भी मौदूद हैं आई जानते हैं उनका क्या कहना है शिवांस के बारे में किस तरह का स्टड़ी स्ट्रेजी उन्होंने अपनाई थी और क I want to tell about him is I used to study in class 10th I used to ask ask questions from him that what is the solution of this problem and I never knew that what is the solution of this problem and he always answered me the you have to solve this question like this way I used to study in class 12th I don't even know even a single question so his practice makes perfect this is a statement which which is a famous statement what happened is he is so you know you know used to do practice in his work I never do practice in my questions and various subjects but he always does practice and when I ask him a question he always there to answer me